दोस्ते, हमारो दोश के वो तहलवान, हमारो दोश के वो खिनाडी, जिनोंने पूरी दुन्या के इंदर भारत का नाम रोशन किया था, आज पिसमें एक हफ्ते से जन्तर मंतर पे एक हफ्ते से प्रजर्शन कर रहे हैं, क्यों प्रजर्शन कर रहे हैं? क्योंकि इनकी पार्टी के किसी बड़े नेता में हमारे देश का नाम रोशन करने वाली लड़कियों को हमारी बेहनों के साथ दुर्वेवहार किया, गलत काम किया. वैसे तो हमारे देश की किसी बहन के साथ, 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 अगर पर गलत काम हो, उस वक्ती को तुरंद पकर के सख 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 सजय मिली दिए फासी बाट का देश देशते हैं, लेकिन ये पर दुख्ती बहुत है कि ये महिलाये, सम्माल में महिलाये दिये, ये वो जिने भारत का नाम रहसं किया अपनी बैनक से. पूरी दुनिया देख रही थी, इनके हाथ में करंगा था, और पीछे जंगनमन का गाना अपना दूट चल रहा था, जंगनमन गाया जा रहा था, पूरी दिया रहा रही थी. उनके साथ, अगर किसी आदमी ने छेखनी करीद दर्मयार किया, गलक्तान किया, उसकी अफ़ायर दर्जी कराने के लूए उनको यापे, जंगर मंतर के बैचने पर रहा है, उसको सजाते वाले के लिए बैचने पर रहा है, जोस्तों, हमारे समाज में ऐसे ही, किसी भी लाक के लिए घर से बाहर निकल के ठेलों में नाम कमाना वैसी ही बहुत मुश्किन है, हमारा समाज में महिलाओं को आगे आनने से रोका जाता है, अपना भार के समाज के अंदर किसी भी महिला को बाहर निकल के इस मुकाम पर पहुचना लगब नमंकिन है, पूरी दुनिया पूरा देख रहा है, सबसे पहला तो मैं इन पहलवानों को सलाम करता हूँ, इनके जजमे को सलाम करता हूँ, इनके संगरश को सलाम करता हूँ, मैं उनको यह कहने चाहता हूँ, एक एक भारती है, जो भी भारत देश से प्यार करता है, इसमें को इस बाती बादी की बात न जो भी भारत देश से प्यार करता है, पूरा देश देख रहा है इन टीवी चैनला के माग्याँ से, जो भी भारत देश से प्यार करता है, वो आपके साथ करता है, जो भी बारत देश से प्यार करता है, जो भी बारत देश से प्यार करता है, जो भी बारत देश से प्यार करता आपने इस पूरे देश को जगा दिया एक एक अद्मी के दिल में बसे आपका यह संगर्श पूरे देश आपके साथ मैं आपको एक छोड़ा सटीसा सुनाता हूं अभी देर दिल पहले एक भुजूर गाए मेरे पास मैंने क्या होगे बुला सर जब मैं टीवी में देखता हूं बोले मैं पहले मोदी जी का बहुत भक्त होता था लेकिन जब सामा देखा हूं यह पिचारी लगिया जन्तर मंतर के उपर दोयाचारी के खिलाफ रफायर घर्ज कराने के लिए उसको सजा दिलाने के लिए करेंध करेंग करेंग को तो उसके तो आपको याद होगा किसानों के टाइम में क्या हुआ था गाड़ी चड़ा दी उसको पचाने में लग गया था आज एक आदमी इनकी पार्टी के साथ गलत काम करता पूरा कंट्र लग दिया पचाने के लिए तो संदेश यह है कि अगर इनकी पार्टी का कोरी भी आदमी चोरी करेगा और गलत काम करेगा मेलां के साथ सेरखार करेगा उसका बाल भी बाका नहीं किया जाएगा आज मैं बताओ एक पार्ट कराने के लिए स्प्रीम कोट जाना पड़ा अभी इनकी तब एक फ्राव इंको मुखार है इस मुखार के अंदर भी यह यहां रखिये है कि बने दर्द की बात है आज इस मंच के माध्यम से में देश के ये बड़ी परवित्र दर्टी है जंतर मंतर हम भी यही से निकले थे आज से दोजार ग्यारा में अंदा जारही है यही आए थे और उस ने उस अंदोलन में इस देश की राजी की बदल दी थी आज मेरा दी कहता है इन बचों को यह अं जो जो लोग भारत से प्यार करते हैं चाहिए वो कॉंग्रेस काओ चाहिए पीजेपी काओ चाहिए आमादनी पर्टी काओ चाहिए किसी पार्टी करना हो जो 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 लोग इस अपने भारत माता से प्यार करते हैं आज इस मंच के माध्यम से पूरे भारत वर्षकों में कहन चाहता हूँ छुट्टी लेगे आओ इनका साथ दो यह अपने लिए लग रहे हैं यह पूरी खेल जगत के लिए लग रहे हैं सोचो जो आदमी इतना ताकतवर है कि उसके खिलाफ एक फायर दर्च कराने के लिए साथ दिन लग गए और सुप्रीम कोर्ट लग गया अगर यह रहे हैं तो जितने लोग भी देख रहे हैं को फलता मिलेगी मेरी एक और गुजारिश है अपनी केंद्रे सरकार से इतने निर्दाई मत बनो, इनके बच्चों का पानी रोख दिया, बजीनी रोख दी, इनके गद्दे नी आने देरे, मेरी तरफ से जो पन पड़ेगा मैं, दिल्ली के मुठ्धमंपर के आते सब कुछ करूगा, लेकिन इनके बच्चों का ये तो आने देया, ये तो युनी द से, ये तो इंसानियत है, हमारी पच्ची इन्होंने हमारे देश का इनाम रोशन किया था, इस दिन के लिए ठोड़ी किया था, कि एक दिन इनका पानी रोख दिया जाएगा, एक दिन इनका खाना रोख दिया जाएगा, लाइप काट भी जाएगी, हमें तो इनको कंदे पो प्लाओ झनल, बायत मतावीं! झाल झाल